गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। तो आज की सुबह की क्लास में हम देखने वाले हैं आज का जो करंट अफेयर है वो। तो देखते हैं पहला सवाल जो हमारा जो है वह क्या है, ठीक है। तो पहला सवाल है हमारा कि फिल्म कंतारा, ठीक है, फिल्म कंतारा में जो है आपका में अपने अभिनय के लिए सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है, ठीक है। मनोज बाजपेयी ने, ऋषभ शेट्टी ने, सूरज वर्मा ने या फिर राहुल वी चित्तेला ने, ठीक है। तो किसने जीता है? ऋषभ शेट्टी ने, यानी ऑप्शन बी आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो आगे है आपका कि सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में ऋषभ शेट्टी ने फिल्म कंतारा, ठीक है, में अपनी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता, जिसे संपूर्ण मनोरंजन क्या क्या जिसे संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का पुरस्कार भी मिला है। किसे? तो ऋषभ शेट्टी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला सवाल है कि किस मलयालम फिल्म ने सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका इसका क्या है? गुलमोहर, ऊंचाई, अट्टम या फिर कांतारा, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? अट्टम। ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। आनंद एकार्शी द्वारा निर्देशित मलयालम फिल्म अट्टम ने यौन हिंसा को संबोधित करने वाली सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि जम्मू एंड कश्मीर में तीन चरणों में विधानसभा चुनाव कब शुरू होंगे? जम्मू एंड कश्मीर में जो है आपका तीन चरणों में जो है विधानसभा चुनाव जो है वह कब स्टार्ट होगा, ठीक है। ऑप्शन है आपका 1 सितंबर 2024, 18 सितंबर 2024, 25 सितंबर 2024 या फिर 1 अक्टूबर 2024। तो यह कब शुरू होगा आपका विधानसभा का चुनाव जम्मू एंड कश्मीर में? 18 सितंबर 2024 को, यानी आपका ऑप्शन बी आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया। जम्मू एंड कश्मीर में तीन चरणों में, ठीक है, तीन चरणों में जो है विधानसभा चुनाव होंगे जो आपके 18 सितंबर से शुरू होंगे, उसके बाद के चरण 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को होंगे, यानी कि आपके 18 सितंबर को भी होगा, ठीक है, 25 सितंबर को भी होगा और 1 अक्टूबर को भी होगा। लेकिन स्टार्ट कब होगा आपका? तो 18 सितंबर से।
नेक्स्ट देखते हैं कि सैंतीस वर्ष की आयु में थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? ठीक है, ऑप्शन है आपका यंगलक शिनावात्रा, श्रेथा थाविस्नी, पेंटोगटारन सिनावात्रा या फिर थाक्सिन सिनावात्रा। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन सी। सैंतीस वर्ष की आयु में जो है थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो फू थाई पार्टी के सैंतीस वर्षीय नेता और पूर्व प्रधानमंत्री थाक्सिन सिनावात्रा की बेटी पेंटोग टारन सिनावात्रा को थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। ठीक है, नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, मतलब कि उसकी, उससे पहले की जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो उनकी माताश्री हैं। चलिए आगे, आगे देखते हैं। अगला सवाल है कि 16-18 अगस्त 2024 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का दसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? ठीक है, दसवां संस्करण जो है वह कहाँ आयोजित किया जाएगा? दिल्ली के इंडिया हैबिटेट सेंटर में, मुंबई के एनसीपीए में, शिमला के गोइटी थिएटर में या फिर जयपुर के राम पैलेस में। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? शिमला के गेटी थिएटर में, यानी ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि 16 अगस्त 2024 को थाईलैंड ने की संसद ने किसे देश का नया प्रधानमंत्री चुना है? तो किसे चुना है, इसका कमेंट्स आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 16 अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री ने किस पोर्टल को अनावरण किया है? ऑप्शन है आपका कृषि विकास पोर्टल, किसान सहायता पोर्टल, कृषि निर्णय सहायता प्रणाली पोर्टल या फिर किसान कल्याण पोर्टल। तो आपका ऑप्शन सी जो है आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया, यानी कृषि निर्णय क्या हो गया, कृषि निर्णय सहायता प्रणाली पोर्टल। ठीक है, ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि अगस्त 2024 में अजय कुमार भल्ला के स्थान पर, किसके स्थान पे? अजय कुमार भल्ला के स्थान पर भारत के नए केंद्रीय गृह सचिव के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया है? अनिल कुमार को, गोविंद मोहन को, राजीव कुमार को या फिर संजय वर्मा को? तो गोविंद मोहन को, यानी ऑप्शन बी आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। आगे आपका कि 14 अगस्त 2024 को गोविंद मोहन आईएएस को नए केंद्रीय गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। वह अजय कुमार भल्ला का स्थान लेंगे जिनका कार्यकाल 22 अगस्त को समाप्त होने जा रहा है। कब समाप्त होगा होने का उनका कार्यकाल? 22 अगस्त को समाप्त होगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि टेलीमेटिक्स विकास केंद्र यानी सी डॉट किस मंत्रालय के तत्वावधान में कार्य करता है? संचार मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय या फिर रक्षा मंत्रालय, ठीक है? तो संचार मंत्रालय, ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। दूरसंचार विभाग, संचार मंत्रालय, भारत सरकार के प्रमुख दूरसंचार अनुसंधान एवं विकास केंद्र centre for development of telematics C dot ने अपना चालीसवां स्थापना दिवस मनाया। यह कमजोरियों का विश्लेषण और शमन करता है तथा साइबर खतरों के लिए एआई सक्षम स्वचालित प्रतिक्रिया देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस संस्था ने लैंगिक रूढ़िवादिता से निपटने पर पुस्तिका जारी की है? ठीक है, नीति आयोग ने, भारत का सर्वोच्च न्यायालय, भारत का चुनाव आयोग या फिर प्रधानमंत्री कार्यालय। क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो क्वेश्चन को हम लोग फिर से देखते हैं कि लैंगिक रूढ़िवादिता से निपटने पर पुस्तिका, ठीक है, कौन से संस्था ने जारी किया है? तो किसने किया है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय, यानी ऑप्शन बी आपका क्या हो गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तो आगे आपका कि सुप्रीम कोर्ट ने लैंगिक समानता और न्याय के लिए एक महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसके तहत एक पुस्तिका जारी की गई है जिससे न्यायाधीशों और कानूनी समुदाय के सदस्यों को गलत रूढ़ियों की पहचान करने और उनसे बचने में मदद मिलेगी, खासकर किनको? तो महिलाओं को। लैंगिक रूढ़ियों का मुकाबला करने की पुस्तिका लैंगिक अन्यायपूर्ण शब्दों और अभिव्यक्तियों का एक शब्दकोश प्रदान करती है और आदेशों और निर्णयों सहित कानूनी दस्तावेजों में, ठीक है, उपयोग के लिए वैकल्पिक शब्दों और वाक्यांशों का प्रस्ताव करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला सवाल है आपका कि दक्षिण पूर्व एशिया के सबसे बड़े बड़े विलवणीकरण संयंत्र की आधारशिला किस भारतीय राज्य में रखी गई है? ठीक है, तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में या फिर राजस्थान में। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? तमिलनाडु, यानी ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने ईस्ट कोस्ट रोड पर पेरूर में जो है आपका चार हजार दो सौ छिहत्तर पॉइंट फोर फोर करोड़ की लागत से बनने वाले नए विलवलीकरण विलवणीकरण संयंत्र की आधारशिला रखी है। ठीक है, इसकी क्षमता प्रतिदिन 400 मिलियन लीटर समुद्री जल को उपचारित करने की है। एक बार स्थापित होने के बाद यह संयंत्र दक्षिण पूर्व एशिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा संयंत्र होगा। इस परियोजना को जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी से वित्तीय सहायता मिलती है, जिसे दिसंबर 2026 तक पूरा किया जाएगा। कब तक पूरा किया जाएगा? तो दिसंबर 2026 तक जो है इसे पूरा किया जाएगा। आगे देखते हैं, तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के कामकाज की समीक्षा के लिए गठित समिति का प्रमुख कौन है? ठीक है, ऑप्शन है आपका के कस्तूरी रंगन, के विजय राघवन, मयिलसामी अन्नादुरई या फिर सतीश रेड्डी। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन बी, यानी के विजय राघवन। ऑप्शन बी आपका क्या हो गया? इसका राइट आंसर हो गया। रक्षा मंत्रालय ने रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के कामकाज की समीक्षा के लिए सरकार के पूर्व प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन की अध्यक्षता में नौ सदस्यीय समिति का गठन किया है। कितने सदस्यीय? नौ सदस्यीय समिति का गठन किया है। समिति राज्य के स्वामित्व वाली एजेंसी के उत्पादन में सुधार के लिए इसकी भूमिका के पुनर्गठन और पुनर् पुनर्परिभाषित करने का सुझाव देगी, जिससे भारत को सैन्य क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के सरकार के कदम को मदद मिलेगी। ठीक है, आगे देखते हैं। आईआईटी बॉम्बे ने नवाचार आधारित ग्रीन हाइड्रोजन पहल का समर्थन करने के लिए किस वित्तीय संस्थान के साथ साझेदारी की है? ठीक है, ऑप्शन है आपका HSBC, city bank, Barclays या फिर स्टैंडर्ड चार्टर्ड। आपका ऑप्शन ही आपका क्या हो गया? इसका राइट आंसर हो गया। आगे है आपका कि आईआईटी बॉम्बे ने ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन को अधिक कुशल, लागत प्रभावी और स्केल स्केलेबल बनाने की दिशा में तकनीकी प्रगति को आगे बढ़ाने के लिए एच एस बी सी के साथ साझेदारी किया। किसके साथ साझेदारी किया? तो एच एस बी सी के साथ। ध्यान उन अभिनव परियोजनाओं पर होगा जो ग्रीन हाइड्रोजन को रणनीतिक वैकल्पिक ईंधन के रूप में स्थापित करने में मदद करेंगे, एक मजबूत ग्रीन हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था बनाने में मदद करेंगे और ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र के सरकार के दृष्टिकोण को प्राप्त करेंगे। <coughs> सॉरी, ठीक है, जो बच्चे बिहार सिविल कोर्ट की तैयारी करते हैं, ठीक है, बिहार सिविल कोर्ट कलर की तैयारी करते हैं, उनके लिए जो है यह एक रिवीजन बैच है जिसमें आपको पीटी प्लस मेंस का जो कोर्स है वह आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कराया जाएगा। कितने में? मात्र चार सौ निन्यानवे में, ठीक है। और जो बच्चे यह रिवीजन बैच लेते हैं उनके लिए जो है आपका इंटरव्यू जो है उस पर स्पेशल डिस्काउंट होगा। ठीक उसी तरह जो बच्चे जो है बिहार सिविल कोर्ट प्यून की तैयारी करते हैं उनके लिए जो यह रिवीजन बैच है वो मात्र थ्री नाइन्टी नाइन में है और उनके लिए भी जो इंटरव्यू पे जो है एक स्पेशल डिस्काउंट दिया जाएगा। आगे आपका पीडीएफ रूटीन, ठीक है, ये पीडीएफ रूटीन जो है आपका जिसमें आपको दस हजार प्लस एमसीक्यूज मिल रहे हैं, ठीक है, वो भी कितने में? तो मात्र एक सौ इक्कीस रुपए में। ये Bihar civil court all subject का पीडीएफ, ठीक है, जिसमें आपको सारा का सारे सारे के सारे सब्जेक्ट्स का जो पीडीएफ है वो आपको मिल रहा है। तो आपको करना है बस इतना ही है कि हमारे लिंक से जो है आपको Aspirants Live का ऐप डाउनलोड करना है और वहां जाने के बाद आपको पेड कोर्स में जाना है। पेड कोर्स में आपको पीडीएफ का एक फोल्डर दिखेगा, वहां जाके आपको परचेज करनी है। और सबसे बड़ी बात कि इन सारे पीडीएफ का जो डिस्कशन है वो करवाया जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।